साथ स्टूडियो में जुड़ चुके हैं वरिष्ठ पत्रकार टी आर रामचंद्रन और साथी और मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। उन, उन पर उनसे मैं इस पर इस पर रिएक्शंस लूँगी। रामचंद्रन जी, सबसे पहले आपसे, कोर्ट ये कह रही है supreme court कि CBI इंडिपेंडेंट नहीं है, उसके एक नहीं कई मास्टर्स हैं और वो एक तोते की तरह है, जो सरकार हटाती है वही बोलती है।
देखिए, मेरे ख्याल में राजनीतिक दुनिया में सबको ये मालूम है कि जो भी सरकार सत्ते में होती है केंद्र में, वो CBI पे कंट्रोल रखती है। इसमें कोई नई बात नहीं है, पर यह है कि ये सब चीजें अब उभर के आई हैं क्योंकि कोर्ट के सामने है। अगर कोर्ट कहे कि ये सिर्फ सरकार का एक तोते जैसे काम करता है तो मेरे ख्याल में जायज है जो supreme court कह रही है।
हम्म
पर अगर सुनवाई होगी तो उसके बाद कोई ऑर्डर भी तो देगा supreme court.
हम्म
उस पर अभी शायद हम पहुँचे नहीं है, क्योंकि अगर सिर्फ वो जो एफिडेविट है उस पर वो सुनवाई हो रही है तो मेरे ख्याल में कुछ समय और इंतजार करना पड़ेगा कि supreme court की ऑब्जर्वेशंस और क्या होती हैं।
हम्म बिल्कुल। बिल्कुल, ऑब्जर्वेशंस और क्या होंगी उसका इंतजार करना होगा, क्योंकि अभी सुनवाई इस मामले पे चल रही है और अटॉर्नी जनरल क्या कहते हैं ये भी हमें थोड़ी देर में पता होगा। लेकिन फिर भी दुर्भाग्यपूर्ण ये बात कोर्ट को बार बार ये कहना पड़ रहा है हरिकेश जी, और अभी भी कोर्ट ने कहा कि CBI स्वतंत्र नहीं है, उसके कई मास्टर्स हैं और वो एक तोते की तरह है।
supreme court ने जो बात कही है इस पर गंभीरता से ध्यान देने की जरूरत है। उसमें supreme court के कहने के पहले सुप्रीम ये CBI के डायरेक्टर ने खुद कहा था कि हम autonomous नहीं हैं। तो यह एक अब एक्चुअल उसकी क्या कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है, इसकी प्रॉपर एनालिसिस होनी चाहिए और उसका रेमेडी फाइंड आउट किया जाना चाहिए। इसमें कोर्ट भी सजेस्ट करे कि उसको क्या करना चाहिए।
हम्म नहीं तो कोर्ट ने कहा है ना कि अटॉर्नी जनरल से कि आप बताइए कि आप किस कितनी मियाद के अंदर स्वायत्तता और स्वतंत्रता इंश्योर कर सकते हैं CBI की। तो अटॉर्नी जनरल के जवाब का भी इंतजार है, वो देंगे। दुरानी जी से इस पर एक कमेंट चाहूँगी।
नहीं, ठीक है, जो तो सूरत हाल जो है वो इसमें कोई कहने की कुछ बात नहीं है, इसलिए कि जिस तरह का ढांचा मिला है CBI उसी ढांचे के अंदर काम कर रही है। अब उसमें कहीं कोई कमी है या कहीं कोई लैकुनाज हैं तो अल्टीमेटली कोर्ट उसकी तरफ पॉइंट आउट कर रही है और उसका फिर जैसा कि अभी जवाब देगा उसके रोशनी में कुछ फैसला किया जाएगा।
और, और रामचंद्रन जी,
लेकिन अभी जो आज की जो सूरत हाल है वो जो की तू वैसी ही चली आ रही है।
रामचंद्रन जी, जो ढांचा दिया गया CBI को, जो इंडिपेंडेंस नहीं है उसके पास, वो तरह अलग अलग मंत्रालयों को रिपोर्ट करती है, कार्ड कंट्रोलिंग अथॉरिटी सरकार खुद है, CBI कई मास्टर्स जो कि कोर्ट भी कह रही है, तो ये, ये इस ये जो हेल्पलेसनेस है, दुविधा है CBI की, उसकी सरकारें पूरा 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 दुरुपयोग करती हैं। और मौजूदा केस में भी हमने यही देखा किस तरह से क्या हश्र हुआ उस स्टेटस रिपोर्ट का।
देखिए, मैंने यही बात आपको सबसे पहले कहा कि जो भी सरकार सत्ते में है केंद्र में, ये अभी नई बात नहीं है, ये पुरानी बात है। ये मेरे ख्याल में सब लोग राजनीतिक दल में ये बात माना है।
इसकी टिप्पणी समाजवादी पार्टी के कुछ नेता ने ये किया अभी बहुत रिसेंटली कि वो CBI से बिल्कुल डरते नहीं है, उनको मालूम है कि CBI कैसे काम करता है। अब ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है, दुर्भाग्य है कि CBI एक बड़ा प्रेस्टिजियस इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी इस देश का है। CBI ने कई चीजों को अनरावल किया है। आखिरकार अगर CBI एक puppet और तोता बन के रहेगा आ, सरकार के हाथ में तो मेरे ख्याल में अनफॉर्चुनेट है। सीबी supreme court ने इससे पहले जब कुछ ऑब्जर्वेशंस की थी तो उन्होंने कहा कि हमको CBI के CBI को मद्देनजर रखते हुए उनको ग्रेटर इंडिपेंडेंस और फ्रीडम देना चाहिए। अब देखते हैं कि क्या supreme court उस तरफ बढ़ता है। हरिकेश बहादुर जी ने अभी जो कहा, मेरे ख्याल में वो एक बहुत महत्व रखता है कि सब लोग बैठे इस पे डिस्कस करें कि क्या इन खामियां को कैसे दूर किया जाए। हम लोग सिर्फ एलिगेशंस ही लगाते रहते हैं, पर हम उसके भीतर उसके अंदर जाके ये नहीं ढूंढने की कोशिश करते कि इसको कैसे सुलझाया जाए। अगर हर चीज में हम चाहते हैं कि न्यायालय, सबसे उत्तम न्यायालय इस पे आ, कुछ ना कुछ टिप्पणी करे और इस पे सजेशंस भी दे, तो मेरे ख्याल में ये भी एक ठीक चीज बात नहीं है। अब supreme court ने कहा है कि वो जरूर इस पूरे मसले को आ, देखेगी, परखेगी और अपनी बात जरूर रखेगी।
हम्म हम्म
जहां तक आप अटॉर्नी जनरल साहब की बात कर रही हैं, अटॉर्नी जनरल के खिलाफ कुछ बार काउंसिल ने बातें कही हैं, मैं उस पर टिप्पणी नहीं करना चाहता, पर यही बात है कि अगर अटॉर्नी जनरल साहब कहते आ रहे हैं कि उनको उन्होंने कुछ देखा नहीं, उनको कुछ ज्यादा मालूम नहीं, और पर CBI के डायरेक्टर साहब ने जो बात रखी है अपने एफिडेविट में supreme court के सामने, मेरे ख्याल में उस पर चर्चा हो रही है।
हम्म हम्म हम्म।
तो इसीलिए हमको प्री जज कुछ नहीं करना चाहिए, हमको इंतजार करना चाहिए।
जी ठीक है प्रीजज प्रीजज हम यहाँ कर भी नए हैं। जी आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
मैं ये कह रहा हूँ कि देखिए, CBI को puppet नहीं रहना चाहिए, जो supreme court कहता है और सारे लोग ऐसा मानते हैं क्योंकि वो देश की प्रीमियर इन्वेस्टिगेशन इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है,
हम्म
बिल्कुल।
तो नहीं रहना चाहिए, बात सही है, लेकिन वो कितना उसको आज़ादी देनी चाहिए इस पर भी विचार करने की जरूरत है।
बिल्कुल, कोर्ट ने यही कहा है।
उसका कारण यह है, उसका कारण यह है कि हमारे देश के अंदर जो स्वतंत्र संस्थाएं हैं, जो ऑटोनॉमस हैं टोटल या गवर्नमेंट के कंट्रोल में नहीं है, ये भी देखने की जरूरत है कि उनमें भ्रष्टाचार है कि नहीं है, वो लोग भ्रष्टाचार करते हैं नहीं है, और अगर वो भ्रष्टाचार करते हैं तो उनको पकड़ने के क्या तरीके हैं और वो इफेक्टिव हैं कि नहीं वो तरीके, यह भी एक बहुत बड़ी बात है।
हम्म हम्म
और आज CBI को निश्चित रूप से आपको आजादी देनी चाहिए।
जी बिल्कुल। हरिकेश जी, आप, आप, हम आपसे इस पर बातचीत जारी रखेंगे, आप सभी हमारे साथ बने रहेंगे और अब सरकार का पक्ष, अटॉर्नी जनरल का पक्ष भी थोड़ी देर में आ जाएगा, वो भी इस पर अपना पक्ष रखने वाले हैं। एक छोटे से ब्रेक के लिए हम यहाँ रुक रहे हैं, ब्रेक के बाद भी इसी मसले पर हमारी चर्चा जारी रहेगी। हमारे खास मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं, आप भी हमारे साथ बने रहिए, देखते रहिए India News.